One of the individualized instruction is scaffolding instruction. Scaffolding ये होती है कि आप दर्जा बदर्जा बच्चों को गाइड करते हैं, मतलब कुछ चीज़ें उनको नक्शे के ज़रिए, किसी ग्रिड के ज़रिए सिखाते हैं। जैसे आप उनको कुछ ड्रॉ करना सिखा रहे हैं तो चंद बिगर लाइंस, जैसे एप्पल में आप शुरू में एक दायरा बना के उनको दिखाते हैं कि अच्छा एक इसकी मजमूई तौर पर एक दायरे की शक्ल होती है, फिर उसको कहते हैं कि अब वो उसके अंदर एक डंडी या पत्ता बना सकता है। तो आहिस्ता आहिस्ता उसको गाइड करना, उसके जो गिवन टास्क है उसको हम Scaffolding कहते हैं। When teachers support learning, the key is to determine what type and intensity of support will be most helpful to the individual child. देखिए, बच्चे का मेंटल लेवल क्या है, जितना ज़्यादा वो बेहतर समझता है चीज़ों को, उतनी ज़्यादा हमारी Scaffolding जो है वो पीछे हटती है। लेकिन जितना वो चीज़ों को कम समझता है, उतनी हमारी गाइडलाइन या इंस्ट्रक्शन या Scaffolding ज़्यादा होती है। सो, हमने डिसाइड करना है कि किस इंटेंसिटी की उसको हमें इंस्ट्रक्शन देना है। Effectively individualizing instruction is a cycle that involves knowing individual children, implementing effective instructional strategies, and determining whether or not the choices made result in child learning. तो अब हमने क्या करना है, जब हमने ये डिसाइड कर लिया कि बच्चे का मेंटल लेवल या इस वक्त इंटरेक्शन लेवल क्या है, तो आप उसके मुताबिक उसको गाइडलाइंस देते हैं। इस सिलसिले में हम आगे मज़ीद वजाहत करते हैं कि हमें कुछ रिस्पॉन्स प्रमोटिंग स्ट्रैटेजीज जो हैं वो यूज़ करनी। मिसाल के तौर पर अगर बच्चा किसी होलिस्टिकली किसी लार्जर इंस्ट्रक्शन को समझता है या लार्जर कॉन्सेप्ट को समझता है, तो आप समझते हैं कि अब उसकी डिटेल्स में उसने जाना है। मिसाल के तौर पर वो ड्रेस अप कर सकता है खुद को, उसको पता है कि ड्रेस अप करना क्या है, तो आप उसको आ, कुछ ड्रेस अप कराते हुए बताएंगे कि भाई बाजू पहले पहन सकते हैं, या जिस तरह से एक पाँव में आप अपना जो पजामा है वो पहले पहन सकते हैं, या कुछ भी निकर पहले पहन सकते हैं। तो होता ये कि इसी तरह अगर कोई गेम खेल रहा है तो आप बता सकते हैं कि फर्स्ट स्टेप क्या है। अगर वो काउंटिंग या सब्ट्रैक्शन या एडिशन पे काम कर रहा है तो आप उसको कुछ फिगर्स के ज़रिए समझा सकते हैं कि अगर आप डायरेक्टली जमा नहीं कर सकते तो कुछ तस्वीरों की मदद से हम कुछ तस्वीरें उठा लेंगे, कुछ मज़ीद रख देंगे, तो वो एडिशन का कॉन्सेप्ट समझ जाएगा। तो हमने देखना है कि अगर हमारा बच्चा बिगर कॉन्सेप्ट को जानता है तो हमने उसको स्टेप्स की तरफ ले जाना है, और अगर वो स्टेप्स पहले जानता है तो फिर हमें उसको बिगर कॉन्सेप्ट की तरफ ले जाना। यानी इसमें Scaffolding का मतलब ये है कि आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप आपने उसको इंस्ट्रक्शन देनी है, और देनी उसकी इंडिविजुअल मेंटल लेवल के मुताबिक है, जिस तरह से वो सोच रहा है।
उसी तरह से उसको बताएंगे। और फिर दूसरी सूरत है पीयर मीडिएटेड स्ट्रैटेजीज़, यानी और पीयर मीडिएटेड स्ट्रैटेजीज़ तो नॉर्मली क्लासरूम्स में वैसे भी चलती है। जैसे जो एक थोड़ा ज़्यादा बेहतर बच्चा होता है या लायक है, उसको थोड़ी ज़्यादा चीज़ें आती हैं, उसके साथ आप बच्चे को ग्रुप अप कर देंगे तो वो फिर जब एक कर रहा होता है तो दूसरा भी उसको इमिटेट कर रहा होता है। अच्छा, इसने ब्लॉक्स को कैसे किया था, जोड़ा कैसे था, पाइल अप कैसे किया है, उसमें वो चार दीवारी कैसे बनाने की कोशिश कर रहा है, तो दूसरा बच्चा भी उसको बनाने की कोशिश करेगा। और मज़े की बात है, ज़रूरी नहीं कि वो उसको हंड्रेड परसेंट इमिटेट करे, कुछ स्टेप्स वो उससे ज़रूर सीखेगा। और यही Scaffolding है कि अगर आप आ, कुछ बेहतर बच्चे जो बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं उनके साथ ग्रुप अप कर दें छोटे दूसरे बच्चों को, तो वो इमिटेट करते हैं। और फिर एक तरीका ये भी है कि आप खुद से बच्चों को जो ज़्यादा बेहतर जानते हैं उनको गाइड कर सकते हैं कि वो दूसरों को साथ लेके चलेंगे, और जब तक वो अपनी एक्टिविटी मुकम्मल नहीं कर लेंगे, यानी उसके उनके साथ वाले, तब तक वो नई एक्टिविटी पे नहीं जाएंगे। तो ये जो सिलसिला है ये भी Scaffolding ही कहलाएगा। और Scaffolding असल में स्टेप बाय स्टेप होती है। जब हम देखते हैं कि बच्चा सीखने के करीब आ रहा है, खुद से अब अगला स्टेप कर सकता है, तो हम पिछला जो है अपनी instruction को आहिस्ता आहिस्ता विदड्रॉ करते चले जाते हैं। इसकी मिसाल बड़ी आसान है कि एक बच्चा बाईसाइकिल सीखता है तो उसके वालिद जो हैं वो उसको पीछे से धक्का भी देते हैं, उसका स्टीयरिंग भी पकड़ा होता है, हैंडल भी पकड़ा होता है, वो उनको भगा रहे हैं। जैसे ही वो देखते हैं बच्चे का कंट्रोल अब साइकिल पे बेहतर हो रहा है तो वो पहले हैंडल छोड़ देते हैं, लेकिन पीछे से पकड़े रखते हैं। और जब वो और साइकिल आगे लेके जाता है तो फिर हम समझते हैं कि वो जा सकता है, तो वो पीछे से भी हाथ खींच लेते हैं और बच्चा निकल जाता है। सारी दुनिया में जो बर्ड्स हैं, जानवर हैं, वो भी अपने बच्चों को इसी तरह सिखाते हैं। शुरू में उनको कुछ मुकम्मल गाइडलाइन देते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको विड्रॉ करते चले जाते हैं, और फिर इसी तरह से बच्चे या जो भी जनरेशन्स हैं वो सीखती हैं।